तो छत्तीसगढ़ में हॉस्टल वार्डन भर्ती परीक्षा 2023, जी हाँ, आप सभी स्टूडेंट्स को बताना चाहता हूँ कि छत्तीसगढ़ में हॉस्टल वार्डन भर्ती परीक्षा 2023 आप लोगों के लिए निकल कर आ चुका है। जी हाँ, नया प्रेस विज्ञप्ति जारी हुआ है। और कुल अगर हम पोस्ट की बात करें तो छत्तीसगढ़ में हॉस्टल वार्डन के 300 पदों पर आपके जो है भर्ती होगा। सैलरी की बात किया जाए कि हॉस्टल वार्डन छात्रावास अधीक्षक में कितना सैलरी मिलेगा, तो बाईस हज़ार रुपये आपको जो है प्रति माह जो है सैलरी मिलता है हॉस्टल वार्डन में। इस वीडियो में आप सभी को मैं बताऊंगा कि हॉस्टल वार्डन बनने के लिए शैक्षणिक योग्यता क्या होगा, आयु सीमा कितना होगा, आयु सीमा में आपको कितना छूट मिलेगा, चयन प्रक्रिया, सिलेक्शन प्रोसीजर किस तरह से होगा, सिलेबस और exam pattern, cut off list, कितने क्वेश्चन सॉल्व करने पर आपका सिलेक्शन हो पाएगा, हॉस्टल वार्डन बनने के लिए कौन कौन से बुक लिस्ट अब आपको जो है फॉलो करना है, आवेदन करने के प्रारंभिक डेट क्या होगा, वही आवेदन करने के लास्ट डेट क्या होगा, सभी जानकारी, सभी डिटेल्स आपको इस वीडियो में जो है देखने को मिलेगा। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। और आप लोगों को मैं प्रेस विज्ञप्ति दिखा रहा हूँ जिसमें 300 पदों पर जो है भर्ती आपका होना है। तो आप लोग देख सकते हैं छत्तीसगढ़ में हॉस्टल वार्डन के 300 पदों पर जो है सबसे बड़ी भर्ती जो है निकल कर आ चुका है। छात्रावास अधीक्षक श्रेणी द के पद पर जो है सीधी भर्ती से नियुक्ति हेतु भूतपूर्व सैनिकों को प्रदायित आरक्षण संबंधी जानकारी उपलब्ध कराने के बाबत, और इसमें साफ तौर पर मेंशन किया गया है कि छत्तीसगढ़ में जो है 300 पोस्ट आपके छात्रावास अधीक्षक श्रेणी द के आपके लोग, आप सभी स्टूडेंट्स के लिए भर्ती जो है होना है। जी हाँ, 300 पोस्ट और 300 पोस्ट जो है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट पोस्ट है, काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है। अगर हम बात करें क्वालिफिकेशंस की तो हॉस्टल वार्डन बनने के लिए सबसे पहले तो आपका ट्वेल्थ पास आउट होना चाहिए, आपका जो है बारहवीं पास होना चाहिए, बारहवीं आपका जो है माध्यमिक शिक्षा मंडल रायपुर बोर्ड से होना चाहिए। और इसके साथ इसमें वन ईयर्स का जो है कंप्यूटर्स कोर्स में आपको जो है छूट जो है देखने को मिलता है। जी हाँ, एक वर्ष का छूट इसमें आपको मिलेगा अगर, और इसके साथ आपका एक वर्ष के कंप्यूटर्स का जो डिप्लोमा कोर्स है इसमें डी सी ए है, P G D C A, B C A, computer science या I T I COPA के हैं। एक वर्ष का छूट आपको जो है यदि हम जनरल जनरल कैटेगरी वाले स्टूडेंट्स हैं तो नहीं मिलेगा। यदि आप एस सी, एस टी और ओ बी सी कैटेगरी वाले स्टूडेंट हैं तो आयु सीमा में आपको इसमें छूट जो है देखने को मिलता है, जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण भर्ती होता है। अगर आप अच्छे से तैयारी करते हैं, अगर आप अच्छे से मेहनत करते हैं, अगर आप अच्छे से जो है हार्ड वर्क करते हैं तो डेफिनेटली कि इसमें आपको कामयाबी मिल पाएगा और आपकी गवर्नमेंट जॉब वैकेंसी जो है एग्ज़ाम जो है डेफिनेटली जो है क्वालिफाइड हो पाएगा। तो आपको तैयारी अच्छे से करना है, मेहनत आपको अच्छे से करना है, क्योंकि जितना ज़्यादा आपका प्रिपरेशंस होगा, जितना ज़्यादा आपका हार्ड वर्क होगा, उतने ही ज़्यादा आपके लिए जो है बेस्ट होगा और उतना ही ज़्यादा एक अच्छा खासा रिजल्ट आप सभी स्टूडेंट्स को देखने को जो है मिल पाएगा। तो बस मेहनत करना, कोशिश करना, हार्ड वर्क करना। अब मैं आपको बताना चाहता हूँ सिलेबस के बारे में, ताकि आपके एग्ज़ाम्स की तैयारी जो है बहुत अच्छे से जो है हो पाए और आप जो है छात्रावास अधीक्षक जो है बन पाएंगे।
तो छात्रावास अधीक्षक, भर्ती परीक्षक आप जो है सिलेबस देख सकते हैं, जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आप सभी स्टूडेंट्स के लिए। कंप्यूटर संबंधी सामान्य ज्ञान, कंप्यूटर से आपके एग्जाम में जो है पचास अंकों के कुल टोटल जो है पचास प्रश्न पूछे जाते हैं। इसमें आपको पच्चीस अंक लाना, पच्चीस अंक प्राप्त करना जो है अनिवार्य है, जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होता है। अगर हम बात करें तो इसमें आपका कंप्यूटर का परिचय, कंप्यूटर के उपयोग, जिसमें कंप्यूटर का उपयोग कहाँ कहाँ एवं किस लिए किया जाता है, इसकी बेसिक जानकारी, कंप्यूटर के प्रमुख भाग, जिसमें आपका जो है CPU, input device, output device के बारे में। इनपुट डिवाइस की अगर हम बात करें तो आपके कीबोर्ड हो गया, माउस हो गया, जॉयस्टिक हो गया, लाइट पेन हो गया, ये आपके इनपुट डिवाइस हैं। वही आउटपुट डिवाइसेस की बात करें तो monitor, printer, plotter, speaker, projector, ये आपके आउटपुट डिवाइसेस हैं। प्रिंटर के प्रकार, जिसमें आपका inkjet, laser jet, dot matrix printer, daisy wheel printer, operating system के नाम, जिसमें आपका एम एस ऑफिस और एम एस डॉस और लाइनक्स, यूनिक्स, ये सभी आपके ऑपरेटिंग सोर्स होते हैं। वर्ड प्रोसेसर, स्प्रेडशीट एवं प्रेजेंटेशन के उपयोग, कार्यालय में उपयोग के लायक के सामान्य जानकारी, इंटरनेट के उपयोग, जिसमें आपका email, document searching, website searching, विभिन्न सरकारी विभागों की वेबसाइट की जो है सामान्य जानकारी, एंटीवायरस के उपयोग, जिसमें कंप्यूटर वायरस से होने वाले नुकसान एवं कंप्यूटर वायरस की सामान्य जानकारी, मल्टीमीडिया के उपयोग, जिसमें ऑडियो, वीडियो एवं टेक्स्ट का उपयोग करने की जो है सामान्य जानकारी, सीडी डीवीडी से संबंधित सामान्य जानकारी, गूगल अल्टाविस्टा, यूट्यूब की सामान्य जानकारी, सर्च इंजन से वांछित जानकारी कैसे प्राप्त की जाए, इसकी बेसिक जानकारी पूछे जाते हैं। तो कंप्यूटर्स की तैयारी आदि आपको करना है तो कंप्यूटर से देखिए पचास प्रश्न के पचास अंकों के आते हैं, इसमें आपको पच्चीस नंबर लाना है। तो कंप्यूटर्स में पचास में से पच्चीस नंबर लाने के लिए आपको सबसे पहले परीक्षा मंथन कंप्यूटर एक परिचय लेना है, जिससे कि आपके कंप्यूटर्स की तैयारी अच्छे से हो पाएगा और आप कंप्यूटर्स में जो है बहुत अच्छे से नंबर आपका आएगा। इसके साथ हम बात करें हिंदी व्याकरण प्रश्न पत्र के इस भाग में कुल दस क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं। हिंदी व्याकरण में आपके एग्जाम में स्वर, व्यंजन, वर्तनी, वचन, काल, वाक्य, संधि, संधि के प्रकार, संधि विच्छेद, ये सभी चीज़ें पूछे जाते हैं। तो हिंदी के तैयारी करने के लिए, हिंदी के व्याकरण की प्रिपरेशंस करने के लिए आपको जो है सबसे पहले दिल्ली आईएएस एकेडमी का बुक लेना है। यदि हम दिल्ली आईएएस एकेडमी के बुक से हिंदी की तैयारी करते हैं, हिंदी की प्रिपरेशंस करते हैं, तो आप हिंदी में जो है बहुत ही अच्छे से जो है नंबर ला सकते हैं। इसके साथ हम बात करें आपके इंग्लिश के, तो इसमें आपके इंग्लिश में जो है ग्रामर्स होते हैं। ग्रामर जो है काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। ग्रामर्स में आपके एग्जाम्स में जो है noun, pronoun, tense, voice, narration, conjunction, prepositions, article, degree, question tag, one word substitution, subordinate, coordinate, finite verb, non finite verb, precis writing, ये सभी चीज़ें पूछे जाते हैं। तो इंग्लिश की तैयारी करने के लिए आप जो है इसेंशियल इंग्लिश रश्मि दिशा पब्लिकेशन की बुक ले सकते हैं, ताकि आपकी इंग्लिश की प्रिपरेशन जो है अच्छे से हो पाएगा।
इसके साथ हम बात करें आपके जो है गणित के, तो गणित में गणित से आपके एग्जाम में कुल बीस अंकों के बीस प्रश्न जो है पूछे जाते हैं। इसमें महत्तम समापवर्तक और लघुत्तम समापवर्तक, महत्तम समापवर्तक और लघुत्तम समापवर्तक क्या है, इससे संबंधित जो है बेसिक जानकारी और औसत निकालने से संबंधित प्रश्न, प्रतिशत हो गए, चाल, समय, दूरी, साधारण ब्याज, लाभ हानि, रेखा तथा कोण, ये सभी चीज़ें। इसके साथ सामान्य ज्ञान से भी पंद्रह अंकों के कुल पंद्रह प्रश्न जो है पूछे जाते हैं। सामान्य ज्ञान में आपका भारतीय राजनीतिक व्यवस्था एवं संविधान, मुख्य संवैधानिक प्रावधान, मौलिक कर्तव्य एवं अधिकार, भूगोल हो गया और अर्थशास्त्र, भारतीय अर्थव्यवस्था, सामान्य विज्ञान यानी जनरल साइंस से भी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसके साथ समसामयिकी घटनाक्रम, खेलकूद, ये सभी चीज़ें, इनसे पंद्रह अंकों के पंद्रह प्रश्न पूछे जाते हैं। इसके साथ छत्तीसगढ़ के सामान्य जानकारी से भी बीस अंकों के कुल टोटल बीस प्रश्न पूछे जाते हैं। इसके साथ बाल बाल मनोविज्ञान से भी दस अंकों के दस प्रश्न। तो इस तरह से कुल एग्ज़ाम में डेढ़ सौ क्वेश्चंस पूछे जाते हैं जो कि डेढ़ सौ अंकों के होते हैं। तो जल्दी आप लोगों के लिए छत्तीसगढ़ में हॉस्टल वार्डन के तीन सौ पदों पर जो है भर्ती आप लोगों के लिए होने वाला है। तो तैयारी अच्छे से करना, मेहनत अच्छे से करना, हार्ड वर्क अच्छे से करना, क्योंकि जितना ज़्यादा आप मेहनत करोगे, जितना ज़्यादा हार्ड वर्क करोगे, आपको उतने ही ज़्यादा कामयाबी फिर मिल पाएगा। I hope videos आपको पसंद आया हो। वीडियो अगर आपको पसंद आया हो, वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करना, चैनल पर ना आए तो चैनल को जो है सब्सक्राइब कर लेना, साथ में बेल नोटिफिकेशंस को ऑन करके रख लेना एंड वीडियो को जो है जितना ज़्यादा हो सके जो है शेयर करना। और इसी तरह से छत्तीसगढ़ में नए नए गवर्नमेंट जॉब वैकेंसी से रिलेटेड महत्वपूर्ण वीडियो जो है आप सभी स्टूडेंट्स को मिलते रहेंगे। बस तैयारी अच्छे से करना और बस मेहनत करते रहिए, आपको कामयाबी ज़रूर मिलेगा।